हेलो फ्रेंड्स, Bhai behan mummy vlog से सभी का स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छे हेल्थ में होगे और परिवार का ख्याल भी रखते होगे। तो यहाँ पे समर की मम्मी आई है गांव से वापस और आते ही देख रही है उनकी बहन आराम से सो रही है। सोते ही बहन को जगा के उन्होंने पूछा कि कहाँ से तुम आ गई यहाँ पे और तुमको यहाँ कौन बुलाया है? तो उन्होंने एक ही लाइन कहा कि समर ने मुझे यहाँ पे बुलाया है, समर मुझे यहाँ लेके आया और बोला है जब तक मैं नहीं आ जाता तुम यहाँ से मत जाना। और एक ही बात वो इतनी बार दोहरा रही है फ्रेंड्स कि वो लाइन सुन के मुझे सलमान खान की वो बंधन फिल्म जो आई थी ना वो याद आ गई कि उसमें वो हमेशा बोलता रहता है ना कि जीजा जी जो बोलेंगे मैं वही करूँगा। और यही डायलॉग मुझे इतना याद आने लगा कि मौसी जी तो एक ही डायलॉग रट्टा मार रही है कि समर जब आएगा तभी मैं जाऊंगी, समर जब आएगा तभी मैं जाऊंगी। और यहाँ पे समर की मम्मी तक को पता नहीं है कि समर की मौसी यहाँ पे आई हुई है। अब आप ही बताओ, बहन बहन को नहीं मालूम कि बहन के घर जाना है और यहाँ बहन को ही नहीं पता है। भाई कमाल है। ऊपर से समर की मम्मी से वो बोल रही कि तुम यहाँ पे क्यों आ गई हो, तुमको यहाँ नहीं आना चाहिए था। अब अपने बेटे के घर वो आएंगी तो क्या अपनी बहन से पूछ के आएंगी? मुझे तो ये सारा इतना स्क्रिप्टेड लगा ना फ्रेंड्स कि मैं क्या बोलूँ। ऐसा लग रहा है कि जैसे पूरा स्क्रिप्ट लिखा गया हो कि हाँ एक्शन करो और अभी मैं तुम आ, मैं आई हूँ तो तुम यहाँ क्यों आ गई हो। यहाँ पे समर की मम्मी कुछ बताना नहीं चाहती है अपनी बहन को। उनका कहना है कि मैं रिश्तेदारी में इतना छीछा लादर नहीं कर सकती और मैं नहीं बता सकती कि क्या माजरा है, मुझे सब पता है। यहाँ पे वो उठ गई हैं ये बोलने के लिए कि संस्कार तुमने अपने बेटे को कुछ दिया नहीं है, इसे तुम्हारा बेटा दो दो शादी करके बैठा है और क्या चल रहा है तुमको सब पता होने के बावजूद तुम मुझे कुछ नहीं बताई और अभी भी नहीं बता रही हो। तो मैं मौसी जी से एक बात बोलना चाहूँगी, मौसी जी क्यों बेमतलब का झमेला कर रहे हो? मुझे तो लगता है आपके घर में भी कुछ झमेला होता होगा, आपकी बहू भी आपके संग बहुत अत्याचारी होगी, इसलिए आपको यहाँ एकांत मिला है अकेले में समर के घर में, इसलिए आप आराम से यहाँ पे पलथी मार के सो गए हो कि समर नहीं है चलो खाली घर है, बीवी को ही भगा दिया, अब आराम से रहें। पर फ्रेंड्स मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आ रहा है, कल तो दिवाली का पूजा हो रहा था, गुनगुन, समर और राधिका सभी वहाँ पे थे, तो अभी मौसी वहाँ पे अकेले कैसे सोई हुई है और समर की मम्मी जो आई है तो वहाँ पे पूरा सन्नाटा छाया हुआ था, ऐसा लग रहा था जैसे वो घर में सिर्फ मौसी ही है और तो किसी का कोई अता पता ही नहीं है। अब यहाँ क्या माजरा हो रहा है मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, अगर आपको समझ में आ रहा है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा। बस मैं अपना vlog यहीं पे एंड करना चाहती हूँ, देखती हूँ आगे क्या होता है। जिसको मेरा आज का vlog अच्छा लगा हो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, जो चैनल नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।